हेलो एवरीवन, इस तरह के सेंटेंस हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में रोज़ बोलते हैं। जैसे कि वह पढ़ रहा है जबकि उसका भाई घूम रहा है। तुम उसे प्यार करते हो जबकि वह तुम्हें देखती भी नहीं। तुम शोर मचा रहे हो जबकि तुम्हारी बहन सो रही है। वह बूढ़ा दिखता है जबकि उसकी पत्नी जवान दिखती है। तुम खाना खा रहे हो जबकि तुम्हारा भाई भूखा है। गाइस, इस तरह के सेंटेंस में आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस किया होगा कि जबकि शब्द का बार बार यूज़ हो रहा है। चलिए गाइस, इस तरह के सेंटेंस को कैसे बनाते हैं हम उसके लिए Structure देख लेते हैं। Structure first sentence plus whereas या while plus second sentence. Guys, whereas और व्हाइल दोनों का मतलब होता है जबकि। गाइस, इन दोनों में से आप किसी को भी यूज़ कर सकते हो। गाइस, सेंटेंस किसी भी टेंस में हो सकता है। चलिए इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। एग्जाम्पल, वह पढ़ रहा है जबकि उसका भाई घूम रहा है। He is studying whereas his brother is walking, या फिर he is studying while his brother is walking. Guys, मैंने दोनों तरीके से बना के बता दिए हैं। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम उससे प्यार करते हो जबकि वह तुम्हें देखती भी नहीं। You love her whereas she does not also see you, या फिर you love her while she does not also see you. चलिए गाइज नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम शोर मचा रहे हो जबकि तुम्हारी बहन सो रही है। You are making noise whereas your sister is sleeping, या फिर you are making noise while your sister is sleeping. चलिए गाइज नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। वह बूढ़ा दिखता है जबकि उसकी पत्नी जवान दिखती है। He looks old whereas his wife look young, या फिर he looks old while his wife look young. चलिए गाइज नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम खाना खा रहे हो जबकि तुम्हारा भाई भूखा है। You are eating food whereas your brother is hungry, या फिर you are eating food while your brother is hungry. चलिए गाइज कुछ एग्जाम्पल अपने आप बनाकर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा।
Hello everyone, my name is Vinod Singh. Welcome to my channel Vinod study centre. और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम रोज मिल सकें।